नमस्कार व्यूअर्स, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं आपका प्रोग्राम Kahani Kursi Ki. मैं सौरभ शर्मा आपके साथ। आज संसद में दोनों सदनों का एक संयुक्त, उनकी संयुक्त सेशन हुआ, जिस, जिनको संबोधित किया राष्ट्रपति draupadi murmu ने। उनका अभिभाषण हुआ जिसमें सरकार के इन पांच सालों का जो फ्यूचर प्लान है, जो खाका है, जो तैयारी है, उसको उन्होंने सामने रखा। लेकिन आज के उनके इस अभिभाषण में कुछ चौंकाने वाली बातें भी थीं जिसका हम लोग जिक्र आज के इस प्रोग्राम में करेंगे। आमतौर पर माना जाता है कि अभिभाषण में कभी सरकार के दौरान हुई कुछ गलतियां, कुछ खामियां, उनको उजागर नहीं किया जाता, लेकिन आज खुलकर के राष्ट्रपति draupadi murmu, मुर्मू ने अपने इस अभिभाषण में सभी सांसदों के सामने कहा, ये पेपर लीक की जो घटनाएं हो रही हैं ये बहुत गंभीर हैं, लेकिन ये सरकार, हमारी सरकार इस पर बड़ी सख्ती से निपट रही है। सख्त कानून लाया गया है और आइंदा कभी बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने के लिए कोई सोचे भी ना, इसके उपयुक्त बंदोबस्त किए जा रहे हैं और सरकार ऐसा कर रही है। साथ साथ विपक्ष को भी आज खास खास तौर पर कांग्रेस पार्टी को इस पर ऐतराज हो सकता है। राष्ट्रपति के भाषण में emerjency का भी जिक्र था। सब जानते हैं emerjency के 50 साल पूरे हुए हैं, प्रधानमंत्री ने भी अपने भाषण में इसका जिक्र किया था। इसके अलावा जो स्पीकर चुने गए ओम बिरला, उन्होंने इस पर प्रस्ताव रखा और अब राष्ट्रपति ने भी कहा कि संविधान को खत्म करने की एक साजिश थी, भारत में लोकतंत्र में दरार डालने की एक कोशिश थी और संविधान पर सबसे बड़ा हमला अगर आजाद भारत के इतिहास में कभी हुआ है तो वो emerjency का दौर था। हो सकता है इस पर कांग्रेस पार्टी प्रतिक्रियाएं भी दे, लेकिन राष्ट्रपति के अभिभाषण में इसको भी जगह मिली है। आज हम इसकी भी बात करेंगे। इसके अलावा जो सेंगोल, आपको याद होगा, प्रधानमंत्री ने बड़े अधिष्ठान के साथ पुजारी वगैरह सब वहां पर आए हुए थे, तमिलनाडु से लाया गया था सेंगोल, उसको स्थापित किया था। उस सेंगोल को लेकर के राजनीति हो रही है। आप कहेंगे अचानक से सेंगोल किसको याद आ गया? समाजवादी पार्टी के सांसदों को, और एक नहीं दो दो। इसलिए ऐसा लगता है कि यह सोच समझकर उठाया गया विवाद है। सेंगोल को लेकर अब समाजवादी पार्टी के सांसद कह रहे हैं कि सेंगोल का मतलब राजदंड, राजदंड मतलब राजा का डंडा, राजा का डंडा मतलब राजशाही। अब राजा महाराजा तो होते नहीं, पहले जमाने में होते थे, तब ये सेंगोल का कोई औचित्य भी था। आज के जमाने में सेंगोल का प्रजातंत्र में क्या मतलब? अब इस सेंगोल को हटा देना चाहिए। एक के बाद दूसरे सांसद ने भी ये मांग उठा दी है। तो ये क्यों किया जा रहा है जब अपने पूरे वैभव के साथ संसद के अंदर सेंगोल स्थापित है? इतना ही नहीं, अखिलेश यादव ने तो यहां तक कह दिया कि प्रधानमंत्री भी सेंगोल को भूल गए हैं। आपने ध्यान दिया होगा, प्रधानमंत्री ने इस बार सेंगोल को प्रणाम नहीं किया, यह अखिलेश यादव कह रहे हैं। तो उस कंट्रोवर्सी की भी हम लोग बात करेंगे। इसके अलावा यूपी में ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर फेरबदल हुआ है, एक दर्जन डीएम बदले गए हैं, कई आईपीएस अफसरों के तबादले हुए हैं। क्या इसका उन जिलों से, उन सीटों से कोई संबंध है जहां पर भारतीय जनता पार्टी हारी? इसका जिक्र आज के प्रोग्राम में आप देखेंगे। और अचानक से विपक्ष के खासकर मुसलमान नेता योगी आदित्यनाथ की इतनी तारीफ क्यों करने लगे? अफजाल अंसारी आपको याद होगा, उन्होंने कहा था कि जो सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती भी है, ये भी योगी जी की बदौलत जीत गई। अब इमरान मसूद आए सामने, इमरान मसूद ने कहा देखिए यूपी में बिजली की व्यवस्था तो ठीक हुई है, कानून व्यवस्था भी ठीक हुई है, इसका क्रेडिट हम योगी सरकार को अगर नहीं देंगे तो लोग हम ही से कहेंगे कि आप झूठ बोल रहे हैं, तो हम तो जहां उनकी तारीफ बनती है वहां उनकी तारीफ करेंगे। तो योगी जी की तारीफ ये मुस्लिम नेता क्यों करने लगे, इसकी बात होगी। हमारे साथ मेहमान स्टूडियो में मौजूद हैं राहुल महाजन जी, हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, स्वागत सर आपका। प्रोफेसर संगीत रागी जी हमारे साथ हैं, समीर चौगांवकर जी हमारे साथ हैं, आपका सर बहुत स्वागत। पहले जरा बात कर लेते हैं राष्ट्रपति के अभिभाषण की। राष्ट्रपति ने पेपर लीक पर क्या कहा, emerjency पर क्या कहा, एक बार आपको मैं सुनवाता हूं, उसके बाद करेंगे इस पर चर्चा।
सरकार का ये निरंतर प्रयास है कि देश के युवाओं को अपनी प्रतिभा दिखाने का उचित अवसर मिले। सरकारी भर्ती हो या फिर परीक्षाएं, सुनिए सुनिए, परीक्षाएं किसी भी कारण से इनमें रुकावट आए ये उचित नहीं है। इनमें शुचिता और पारदर्शिता बहुत जरूरी है। हाल ही में कुछ परीक्षाओं में हुई पेपर लीक की घटनाओं की निष्पक्ष जांच और दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दिला दिलवाने के लिए मेरी सरकार प्रतिबद्ध है। हमारे पहली भी, इससे पहले भी हमने देखा है कि कई राज्यों में पेपर लीक की घटनाएं होती रही है। इस पर दलीय राजनीति से ऊपर उठकर, दलीय राजनीति से ऊपर उठकर देशव्यापी ठोस उपाय करने की जरूरत है। संसद ने भी परीक्षा में होने वाली गड़बड़ियों के विरुद्ध एक सख्त कानून बनाया है। मेरी सरकार परीक्षाओं से जुड़ी संस्थाओं, उनके कामकाज के तरीके, परीक्षा प्रक्रिया सभी में बड़ी सुधार करने की दिशा में काम कर रही है। देश में संविधान लागू होने के बाद भी संविधान पर अनेक बार हमले हुए हैं। आज 27 जून है। 25 जून 1975 को लागू हुआ आपातकाल संविधान पर सीधे हमले का सबसे बड़ा और काला अध्याय था। तो पूरे देश में हाहाकार मच गया था, लेकिन ऐसी असंवैधानिक ताकतों पर देश ने विजय प्राप्त करके दिखाया, क्योंकि भारत के मूल में गणतंत्र की परंपराएं रही है। मेरी सरकार भी भारत के संविधान को सिर्फ राजकाज का माध्यम भर नहीं मानती, बल्कि हमारा संविधान जन चेतना का हिस्सा हो, इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं।
तो आपने सुना और आपने राष्ट्रपति ने जो कहा उसके पीछे से जो आवाजें हो रही आ रही होंगी व्यूअर्स, वो भी आपने सुनी होंगी। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो बहुत ज्यादा मर्यादा के दायरे में होती हैं, उन पर टीका टिप्पणी करना या जब आ, कोई बोल रहा हो, जैसे राष्ट्रपति बोल रही हैं उसके पीछे से आवाजें इस तरीके की नारेबाजी होना, इसको अच्छी निगाह से नहीं देख सकता कोई भी नहीं, उन, उन दलों के नेता भी नहीं जो जिन दलों के सांसद शायद वहां पर ये आ, पीछे से नारेबाजी या आवाजें जो हैं वो लगा रहे थे। बहरहाल जो उन्होंने पेपर लीक पर कहा, पहले इस पर बात कर लीजिए। मैंने जैसे मैंने कहा था आमतौर पर तो इसमें तारीफें तारीफें होती हैं सरकार की, और ये तो एक किस्म का विजन डॉक्यूमेंट है अभिभाषण, तो ये पांच साल में सरकार क्या सोच रखती है, क्या काम करने की, उसमें पेपर लीक का जिक्र करना, इसको कैसे देखते हैं?
नहीं देखिए, मुझे तो नहीं ध्यान में आ रहा है कि कोई सरकार चुने जाते ही जिस मुद्दे पर सबसे ज्यादा घिरी हुई हो, जिस पर उसके मंत्री से लेकर पूरी सरकार, पूरी व्यवस्था पर सवाल खड़े हो रहे हों, जिस मामले में हजारों लाखों छात्र सड़क पर हों, उसको सरकार अपने राष्ट्रपति के अभिभाषण में शामिल कराती है। अब ये कोई छिपी हुई बात तो है नहीं। राष्ट्रपति का जो अभिभाषण होता है वो दरअसल गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट होता है, क्योंकि जब वो पूरे समय बोलती है तो मेरी सरकार, मैंने ये किया, मेरे कार्यकाल में मैं ये करूंगी या करूंगा, यानी इसका मतलब जब राष्ट्रपति ओन कर रही हैं, यानी इसका मतलब भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको ओन कर रही है। भारत के इतिहास में मुझे तो ध्यान में नहीं आ रहा है, हो सकता है कुछ और अवसर हो, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मुझे सब ध्यान ही में रहेगा, आप लोग भी ध्यान खोजेंगे तो शायद कुछ मिलेगा, लेकिन इस तरह से इतने ज्वलंत मुद्दे पर जिस पर सरकार घिरी हुई हो, थोड़ा ठंडा हो जाए, थोड़ा उस पर बातचीत बंद हो जाए, तब तो सरकार स्वीकार कर लेती कि हाँ भाई हमसे गलती हुई थी। लेकिन आज वो कहना, तो पहली बात तो यह कि इसका मतलब कि सरकार के अंदर इसको लेकर पीड़ा है, और जिसको कहते हैं ना जेन्युइन पीड़ा है, बहुत अंदर से वो सचमुच व्यथित हैं। और अगर सचमुच की पीड़ा है तो हमें यह भी उम्मीद करनी चाहिए कि भारत की सरकार एंटी पेपर लीक लॉ पर नहीं रुक जाएगी, इस मामले में कुछ ऐसा करेगी कि अगली बार जब अभिभाषण होगा तो उस वक्त राष्ट्रपति बता सकें कि मेरी सरकार ने पेपर लीक पर छात्रों के भविष्य के लिए ये ये किया और अब दोबारा उनका भविष्य नहीं खतरे में होता है।
जी ये कह सकते हैं सरकार की नीयत दिखती है इसमें, नीयत साफ है कि भाई हाँ ये हुआ है, ये गलत है, ये हुआ है, लेकिन हम ही इसको ठीक भी करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल निश्चित तौर, और यही होना भी चाहिए, मतलब सही मायने में तो राजनीति में यही होना चाहिए।
बिल्कुल ठीक।
हालांकि सरकारें करती नहीं, बचती हैं उससे, अगर वो कर रही तो उसकी प्रशंसा की जानी चाहिए।
हम किसी भी, अभी हम नीट की जब बात करते थे, जब ये कांड सारा सामने आया, हम क्या कह रहे थे कि भाई सरकारें ऐसे काम छुपाती क्यों हैं, ये सरकार भी ओन क्यों नहीं कर लेती, हाँ हुई है गड़बड़ी हुई, सारे साक्ष्य जब आपके सामने हैं, एक एक कई कई राज्यों से तफ्तीशें आ रही हैं, तफ्तीशें तस्वीरें सामने आ रही हैं, अब राष्ट्रपति के भाषण में उसको डलवाना और राष्ट्रपति का वो बात कहना अच्छी ही बात है कि हाँ सही है, सरकार ने छुपाया कुछ नहीं। राहुल
नहीं, बिल्कुल अच्छी बात है। और देखिए, राष्ट्रपति का अभिभाषण हम सबको पता है, जैसे हर्षवर्धन जी ने बोला, ये सरकार द्वारा लिखा हुआ भाषण होता है। सरकार इसे लिखती है और राष्ट्रपति को देती है पढ़ने के लिए।
तो राष्ट्रपति पढ़ते हैं और उसमें अगर सरकार अपनी कोई गलती मान रही है और सरकार ये कह रही है कि हम इस पे सख्त कार्रवाई करेंगे तो ये बहुत अच्छी बात है। अब ये बहुत सारे समय पहले भी देखिए, जैसे आज हंगामा मुझे याद है पर मुझे सरकार याद नहीं है, राष्ट्रपति के भाषण में पहले भी एक बार हंगामा हुआ था।
अरे इसमें जब वो नीट पर बोल रही हैं तब पीछे से नारेबाजी, पीछे से आवाजें।
नहीं नहीं, वो शुरुआत ये हुई कि जब राष्ट्रपति ने अभिभाषण अपना शुरू किया तो नारेबाजी नीट नीट की होने लग गई।
हम्म
तो सरकार ने बहुत अच्छा किया, एड्रेस किया, ये पूरा मामला जो है एक तरह से खत्म किया।
नहीं, मैं राहुल जी कहना हूं, जब उन्होंने नीट पर बोला, इसकी तो प्रशंसा करनी चाहिए ऑपोजिशन को कि भाई राष्ट्रपति ने नीट पर बोला, हाँ, और लेकिन उसमें भी पीछे राष्ट्रपति को बोलना पड़ा, सुनिए सुनिए आप लोग मेरी बात सुनिए, अच्छा नहीं लगा मतलब देख करके।
हम्म बिल्कुल प्रशंसा करनी चाहिए। नहीं, बिल्कुल भाई सही सही बात है। मैं ये गलत है, मैंने ये कहा ना, राष्ट्रपति के अभिभाषण में इस तरह की बात करना गलत है क्योंकि वो राष्ट्रपति की एक तरह से मतलब अवमानना है।
अवमानना।
गरिमा होती है ये कोई,
तो दूसरी तरफ लेकिन ऐसा होता भी आया है, ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति के अभिभाषण में हंगामा नहीं हुआ कि लोगों ने किया है लेकिन गलत है।
मैं नहीं कह रहा ये, लेकिन पहले भी हुआ तो भी गलत है, आज भी हुआ तो भी गलत है। हाँ
और दूसरा, सरकार की इस बात की प्रशंसा तो करनी पड़ेगी कि उसने एक ऐसा मुद्दा जिस पर जो विपक्ष है वो पहले से मन बनाए हुए है कि वो इस जो स्पेशल सत्र है इसमें घेरेगा सरकार को, उसने पहले से मन बनाया हुआ है कि इस पर हम छोड़ेंगे नहीं, उसमें सरकार का उसी मुद्दे को राष्ट्रपति के भाषण में लाना ये एक अच्छी बात
भाई, अगर, अब अगर कांग्रेस ये कहेगी कि आपने राष्ट्रपति के जरिए भी emerjency की बात कहलवा दी, इसमें आप राजनीति करना चाहते हैं, जैसे पीछे के हम देख रहे हैं दो दिन से लगातार, नहीं नहीं मैं कह रहा हूं, अब सरकार कह सकती है हमने तो नीट भी डलवाया उसमें, उसमें तो नीट की बात भी हुई।
नहीं, पर ये पहले भी हुई है, ऐसा कुछ नहीं है कि emerjency की बात में।
देखिए, मुझे लगता है कि आपने देखा हो, ये बड़ा महत्वपूर्ण बात होता है। एक दो चीज़ें होती है, एक joint sitting of the parliament होता है और एक joint session of the parliament है। ये joint session of the parliament है, ये ज्वाइंट सेशन है पार्लियामेंट का। और आ, मुझे लगता है कि बहुत गरिमापूर्ण स्थिति होती है जब आपको राष्ट्रपति जो है वो संभाषण करते हैं तो आ, सरकार की पॉलिसियां भी होती हैं। जो काउंसिल आप जब आप पढ़ते हैं कॉन्स्टिट्यूशन तो उसमें ये लिखा होता है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर किसका है, तो राष्ट्रपति का ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है।
जी।
तो स्वाभाविक है कि जो डॉक्यूमेंट्स जो राष्ट्रपति जी ने पढ़ा वो सरकार ने ही दिया है, जिससे उन्होंने पढ़ा है। और एक बात इसमें बहुत महत्वपूर्ण निकल करके आई है जो उनके अभिभाषण से निकल करके आई कि देखिए, ये जो परीक्षा में जो लीक होते हैं, प्रश्न पत्र जो लीक होते हैं, ये कोई एक घटना नहीं है और इस सरकार की घटना नहीं है, प्रदेशों में भी ऐसी घटित हुआ है, अन्य राज्यों में भी।
हम्म
कुछ नहीं अभी पता लगाया कि पिछले सात आठ साल के अंदर पैंसठ इकतालीस ऐसे आंकड़े आ रहे हैं कि इतने पेपर लीक हुए हैं और कोई ऐसा प्रदेश नहीं है जहां पर इस प्रकार की घटनाएं नहीं घटी हों, हर प्रदेश में।
होता ही आया है, बिल्कुल ठीक है।
तो उस पर वाकई संसद को एक नियम लाना चाहिए, कहीं ना कहीं से एक कानून लाना चाहिए जो कानून लाया है। लेकिन अब मजेदार बात है कि जो बोर्ड्स हैं उनको जिम्मेदार कैसे बनाया जाए, ये इंपॉर्टेंट हो गया है।
जैसे नीट है, नीट का एक एनटीए है, उसको रेगुलेट करे तो उसको कैसे जिम्मेदार बनाया जाए, जो पब्लिक सर्विस कमीशंस हैं स्टेट के उनको कैसे जिम्मेदार बनाया जाए। ये सिर्फ एक दिल्ली तक की बात नहीं है कि एक एनटीए एग्जाम करा रहा है, हर जगह लीक हो रहा है। अरुणाचल प्रदेश से लेकर के मध्य प्रदेश, राजस्थान, जिस एक इतना बड़ा तंत्र खोखला कर दिया है सिस्टम को कि हर प्रदेश में ये घटना घटित हो रही है और उसका जिक्र यदि राष्ट्रपति अपने संभाषण में लाए तो इसका मतलब है कि वो एक राष्ट्रीय विमर्श का मुद्दा उसको बना रहे हैं और सरकार जानबूझ करके इसको राष्ट्रीय विमर्श का मुद्दा बना रही है।
क्यों?
ये अच्छी बात है, नहीं ये अच्छी बात है।
सरकार क्यों चाहती है इस पर बात हो?
सरकार इसलिए इस पर चाहती है बात होने के लिए कि ये एक रोग है, एक, एक प्रकार की ये डिजीज है जो हर प्रदेश में व्याप्त हो गया है, राष्ट्रीय स्तर पर भी है। जो संस्थाएं राष्ट्रीय स्तर पर एग्जामिनेशन करा रही हैं उनमें भी ये रोग फैला हुआ है। जो प्रदेश स्तर पर काम कर रही हैं संस्थाएं, बोर्ड्स काम कर रही हैं या कमीशन काम कर रही हैं, जैसे बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन हुआ, उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन हुआ, मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन हुआ, इन सब जगह इस प्रकार की चीजें कहीं ना कहीं हो रही हैं, घटित हो रही हैं और इसलिए मुझे लगता है सरकार ने इसको राष्ट्रीय विमर्श का मुद्दा बनाने की
ठीक है,
और समीर जी emerjency पर भी?
कोशिश की।
बिल्कुल निश्चित रूप से आज emerjency का जिक्र हुआ। हालांकि अगर आप पहले के दो भाषण अगर देखेंगे, जैसे मैं आज 2014 में जब प्रधानमंत्री आए थे उस समय प्रणब मुखर्जी का मैं भाषण भी देख रहा था जो उन्होंने दिया था। उसके बाद 2019 में जब दूसरी बार सरकार बनी तो उस समय रामनाथ कोविंद थे, उनका जो संयुक्त सत्र को संबोधित किया उनका भाषण देख रहा था। तो मुझे लगा कि इस भाषण में तीन चार चीजें जो दो भाषणों में बहुत प्रमुखता से रही वो इस भाषण में सरकार की मिस, मिसिंग रही है इसके अंदर।
अच्छा।
सरकार ने जैसे 2014 में प्रणब मुखर्जी का जो भाषण रहा, 2019 में जो रामनाथ कोविंद जी का भाषण था उसमें भ्रष्टाचार एक बहुत प्रमुखता से जिक्र हुआ था उसके अंदर, गरीबी का बहुत प्रमुखता से उसके अंदर जिक्र हुआ था और गंगा सफाई का बहुत प्रमुखता से हुआ था। ये तीन ऐसे मुद्दे थे जिसका दोनों राष्ट्रपति ने बहुत प्रमुखता से जिक्र किया था कि हमारे प्रमुख एजेंडे में शामिल है। मुझे लग रहा है आज एजेंडे में शायद वो तीनों मुद्दे मिसिंग रहे। मतलब अगर सीक्वेंस में अगर आप देखेंगे कि नमामि गंगे को लेकर कोई बड़ी घोषणा मतलब सरकार ने कहा नहीं कि अभी सफाई को लेकर जिक्र नहीं किया,
एक सिर्फ
नहीं
भ्रष्टाचार को लेकर कोई बहुत बड़ी बात, हाँ लेकिन
25 करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला, यह
नहीं, पर
हाँ
अभिभाषण का हिस्सा था।
मुझे लगता है कि अगर कोई मुद्दा मिसिंग रहा तो मणिपुर का मुद्दा मिसिंग रहा, कि अगर
वो कहा, लेकिन
मणिपुर
बात करनी चाहिए थी तो मणिपुर पे बात होनी चाहिए थी।
हाँ वो 2014 में मणिपुर का मुद्दा
इस
देखिए, उपलब्धियों, उपलब्धियों को ज्यादा जिक्र किया, सीए का मामला या जम्मू एंड कश्मीर में जो इलेक्शन बहुत अच्छा हुआ है।
नहीं था, 2014 में वो नहीं था। और दूसरा अग्निवीर का जिक्र नहीं हुआ, जो अग्निवीर का जो मामला है जो 2019 में जिक्र हुआ था, इस बार अग्निवीर का भी जिक्र नहीं किया गया। और एक जल संचयन को लेकर जो 2014 में कहा था, फिर 2019 में कहा कि मंत्रालय बनाया हमने, जल शक्ति मंत्रालय बनाया, जल को लेकर भी जिस तरीके की समस्या उसको लेकर भी ये तीन चार ऐसे इश्यू थे जो लगातार राष्ट्रपति के भाषण में रहे दोनों। तो इस बार वो मुझे लग रहा है कि प्रमुखता से थोड़ा मिस किया गया है, लेकिन आपातकाल का जिक्र कर कर ये बताने की कोशिश की है मतलब सरकार ने कि भाई जो विपक्ष लगातार संविधान की बात करता है, संविधान खतरे में पड़ जाएगा। उन्होंने बताया कि भाई आपातकाल किसने लगाया था और ये आज राष्ट्रपति ने इस बात का जिक्र किया है।
ठीक है।
तो मुझे लग रहा है कि राष्ट्रपति का भाषण था। सबसे बड़ी
मैं इसमें मैं इसमें
अच्छा सर सर
बात जो
एक लाइन
आगे आगे
ओलंपिक का जिक्र किया है,
एक एक
बढ़े अगली खबर पर।
एक ओलंपिक का जो जिक्र किया है मुझे लग रहा है
लाइन जोड़ देना। मुझे लगता है कि जो emerjency का जिक्र राष्ट्रपति ने किया है वो देखिएगा आने वाले दिनों में संसद में इसकी गूंज आपको दिखाई देगी। और जब राष्ट्रपति के अभिभाषण के उत्तर में उनको धन्यवाद ज्ञापन में जब सांसद लोग बोलेंगे तो इस पर जम करके राजनीति होगी।
नहीं, और एक बड़ी जो बात है
अच्छा
और ये नरेंद्र मोदी की सरकार का एक रिस्पॉन्स है rahul gandhi को।
2036 में जो ओलंपिक का जिक्र किया है कि 2036 में ओलंपिक कराएंगे, मुझे लग रहा है कि वो बड़ी घोषणा है सरकार की, मतलब तैयारी दिख रही है कि 2036 में ओलंपिक को लेकर सरकार तैयारी कर रही है 2036 को लेकर।
ओलंपिक को लेकर के उसका जिक्र हुआ। अच्छा उसका क्या होगा? लेकिन सेंगोल का अब विपक्ष वाले कह रहे हैं भाई सेंगोल हटाओ, सेंगोल प्रधानमंत्री ने लगा दिया था, अब सेंगोल का कोई मतलब नहीं है। मैं आपको उन सांसदों की बात सुनवाता हूं।
देखिए
समाजवादी पार्टी के दो सांसद हैं, आर के चौधरी और रामशंकर जी, ये दोनों, और अखिलेश यादव जी का खुद का रिएक्शन है उस पर। अखिलेश जी का पहले सुनाइएगा, वो कह रहे हैं मोदी जी ने इस बार सेंगोल को प्रणाम नहीं किया, मतलब वो भी समझ गए कि कुछ होने वाला नहीं है। सुनाइए जरा।
मुझे लगता है कि हमारे सांसद इसलिए कह रहे होंगे कि जब पहली बार लगा था तो प्रधानमंत्री जी ने बाकायदा प्रणाम किया था। इस बार शपथ लेते समय शायद वो भूल गए, उसी को याद दिलाने के लिए लगता है मेरे पार्टी के सांसद ने कुछ इस तरह का पत्र लिखा है।
तो आप आपकी क्या राय है?
नहीं है, देखिए, जो जो राय उस समय मेरी थी, मैंने ट्वीट किया था, आप मेरी राय आर्काइव से निकाल करके सब चैनलों पे चलाइए।
देखिए वो राय जो है उस वक्त नेताओं ने जो कुछ कहा होगा, कांग्रेस के नेता या समाजवादी, अभी अखिलेश यादव कह रहे थे मेरी राय, उन्होंने शब्द जो भी इस्तेमाल किए हों, लेकिन कहना जो वो चाहते थे वो ये कि मोदी जी ये ड्रामा कर रहे हैं, ठीक है, ये सीधे सीधे नाटक नौटंकी है जो मोदी जी कर रहे हैं सेंगोल को लगा करके यहाँ पर, और वो तमिलनाडु के लोगों को प्रभावित करना चाहते हैं ये करके।
पर वो फिर सेंगोल का मतलब नहीं समझते। सेंगोल का हाँ
उन्होंने बड़ी, उन्होंने बड़ी सतही उसकी डेफिनेशन दे दी, सेंगोल मतलब राजदंड, राजदंड मतलब राजा का डंडा।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा ये गलत है ना, आप कुछ भी डेफिनेशन दे देंगे तो उसका मतलब नहीं है।
हम्म।
सेंगोल का मतलब जस्टिस है, सेंगोल का मतलब ट्रांसफर ऑफ पावर है। सेंगोल जो है चोला डायनेस्टी का वो है, और जब जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बने थे और ब्रिटिश जो है इस देश से गए थे तो उन्होंने सेंगोल <laughs> जो है जवाहरलाल नेहरू को दिया।
नहीं तो वो यही तो कहना चाहते हैं कि नेहरू जी ने तो उसको म्यूजियम में रख दिया, आप उसको निकाल के पार्लियामेंट में ले आए,
तो गवर्नेंस नहीं तो ट्रांसफर ऑफ पावर तो का सिंबल तो है ही ना, चोला डायनेस्टी में ट्रांसफर ऑफ पावर का सिंबल था, अभी भी है।
अच्छा, राजा का मतलब क्या होता है मालूम है?
तो और दूसरा, आप कुछ भी कह देंगे तो उससे ये नहीं
नहीं, एक बड़ा
नहीं नहीं, एक मिनट,
हो जाएगा ना कि अच्छा है।
रोचक, एक मिनट सर, एक मिनट प्रोफेसर साहब एक मिनट, क्योंकि
राजा का मतलब क्या है मालूम है?
ये निकाल लिया उन्होंने अखिलेश यादव का सेंगोल वाला।
अखिलेश जी ने कहा कि भाई आर्काइव से निकालिए, तो मैंने ये 26 मई 2023 ग्यारह बजकर तेईस मिनट की इनकी पोस्ट है, ट्वीट है, अब जो एक्स हो गया है। सेंगोल सत्ता के हस्तांतरण, एक हाथ से दूसरे हाथ में जाने का प्रतीक है। लगता है भाजपा ने मान लिया है कि अब सत्ता सौंपने का समय आ गया है।
अच्छा, वो चल रहा है सब।
अपने सांसदों को समझाइए अखिलेश जी, सत्ता नहीं बदल रही है, सत्ता हस्तांतरण नहीं हुआ है। जो भी सत्ता हस्तांतरण होगा, लोकतंत्र में एक भी पार्टी अगर दोबारा आएगी तो सेंगोल उसी का प्रतीक है। और ये अपने सांसदों को आप दिखाइए, क्योंकि ये बताना जरूरी है उनको कि ये पता चले।
चल रहा है स्क्रीन पर चल रहा है।
हाँ, ये ये जो है तो ये उनको पता चले, क्योंकि आप कह रहे हैं कि हमारा आर्काइव से निकाल लीजिए, आप ही ने कहा है कि तो सत्ता
हम्म ये आपने आपने ही निकलवा लिया।
मैंने तो मैंने तो बताया ना कि वो गलत डेफिनेशन कर रहे हैं
हस्तांतरण का प्रतीक है, तो फिर क्यों ये करना?
हम्म।
पूरी की पूरी।
नहीं अब अचानक से अचानक से याद कैसे आया होगा इनको सेंगोल में तो ये नहीं समझ पा
अच्छा राजा अच्छा
कुछ नहीं, वो तस्वीर
रहा हूँ।
देखिए, उनको तो याद नहीं आया।
याद हुई होगी।
हाँ।
अखिलेश जी के बयान से मैंने जब देखा, पूछ लिया तो उनको कुछ याद नहीं आया, तो उनको लगा चलो ठीक है, मैंने जो उस वक्त कहा था आर्काइव में। जब किसी को याद आता है ना तो तुरंत बोल देता है।
हम्म।
जब कहे कि मेरा निकाल के चला दीजिए TV पे, तो इसका मतलब उसको, उनको ध्यान में नहीं आया।
अच्छा ये
अब ठीक है, उनके सांसदों ने कुछ ने कह दिया, उनको लगा होगा कि चलो ठीक है हम ये भी कर लेते हैं,
दोनों की बात मैं आपको बता देता हूँ, जो उनके सांसदों ने कहा, सर सुन ले सुन ले सुन ले, वो एक ने कहा सिंगोल मतलब राजा का डंडा, तो अब राजशाही तो है नहीं तो काहे का डंडा, तो हटाओ इसको।
एक लाइन एक लाइन जो
दूसरे ने बोला सिंगोल बीजेपी का सिंबल है, किसी धर्म का सिंबल नहीं है, <laughs> बीजेपी का सिंबल है सिंगोल।
तो ये ये और आगे चले गए।
देखिए अब इसको कहा जाता है थेथरई करना।
तो अच्छा,
अब इस थेथरई का तो कोई जवाब हो नहीं सकता है। और हमारे यहाँ एक बात और मैं जिक्र करना चाहता हूँ आपके दर्शकों के लिए, राजा का मतलब किंग नहीं होता है, ध्यान रखिए। ये हम लोगों ने जो हिंद नहीं, राजा का मतलब होता है जो रंजन करे वो राजा है, जो जनता का रंजन करे, अपनी प्रजा का रंजन करे वो राजा है।
हम तो किंग ही मानते हैं।
इसलिए हाँ, मैंने जो
रंजन भी बता दीजिए, रंजन मतलब
नहीं तो उसका भी गलत अर्थ आ जाएगा।
कल्याण करे, जो कल्याण करे, उसके सुख की सुख की व्यवस्था करे वो राजा है।
कल्याण करें।
तो हमको उस किंग के, चूंकि शब्दों का खेल है, अब उनको हम लोग ट्रांसलेशन में किंग किंग बोलते रहते हैं, तो इसलिए उनको उनकी ये समझ है। राजदंड का मतलब ये नहीं पहले हुआ करता था, राजदंड का भी मतलब होता है, दंड शास्त्र एक बड़ा पूरा विधान है।
बिल्कुल।
अर्थशास्त्र में यदि आप चाहेंगे, ये पूरी उसकी एक परंपरा है दंड शास्त्र की। अब उनको इन चीजों को उनको समझ नहीं है, तो
और राजदंड का
हम्म।
उनको अपने अपने सांसदों को, अखिलेश यादव को ही खुद नहीं समझ में, तो हम उनको कैसे समझते हैं?
भाई अब सेंगोल कहीं जा तो रहा नहीं है, और जो
नहीं देखिए
नहीं नहीं, कोई भी
लोग बोल रहे हैं उसके
देखिए
नहीं
खिलाफ उनको भी रोज
अखिलेश
जा रहा है।
दिखेगा Parliament में जाते हुए सेंगोल।
ये वही अखिलेश यादव है जो कोरोना को कहते थे कि बीजेपी का वैक्सीन है। अब जब नई Parliament बनी तो एक ने इन्हीं के एक सांसद ने एक भी ट्वीट भी किया था कि वो उसको किसी तीसरी चीज से दिखा दिया था कि जब मरने के बाद आदमी को कॉफिन में लेके जाते हैं तो उसकी तुलना कर दी थी कि इसकी जो आकृति बनाई है वो उसी कॉफिन जैसी इसकी बना दिया गया है।
हाँ, ये कॉफिन जैसी है।
तो इस तरह के इनके क्रिएटिविटी होगा, इस तरह का इनका अगर माइंड चलता होगा नकारात्मक रूप से, तो ये माना जा सकता है कि इस तरह के संकुल को लेकर करेंगे। और अखिलेश यादव तो देखिए कल ही आप उनका भाषण दीजिए लोकसभा में कि स्पीकर से कह रहे थे कि आपके पीछे वो टाइल्स लगी है, टाइल्स में वो दरारें हैं, वो सीमेंट दिख रही है,
अच्छा,
हाँ, मैंने
मुझे उसमें
ऐसा बोला
वो उसका कुछ
सीमेंट दिख रही है, मतलब
उन्होंने
उसका तुक नहीं दिख रहा था कि क्या मैंने क्या वो कहना चाहते हैं, मुझे समझ में नहीं, किसी को समझ में नहीं आया।
कोई तुक नहीं था उस बात का, किससे जोड़ना चाह रहे थे। अगर वो कुछ कहा है तो उसको किसी चीज से आप जोड़ देते, आप उसको जोड़ नहीं पा रहे। आज ये मैटर लेकर आ रहे हैं तो बता रहे हैं कि अखिलेश यादव
अच्छा, मुझे तो ये लग रहा है सर कि अखिलेश यादव को अगर सेंगोल हटाने के लिए कोई भूमिका बनानी थी तो उनको यह कहना चाहिए था कि देखिए सेंगोल मतलब transfer of power, transfer of power तो हुआ नहीं, तो ये बेकार हटा दीजिए इसको। <laughs> आप ही आ गए वापस, <laughs> कोई ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं हुआ।
नहीं, लेकिन जो अभी समीर जी ने कहा है, हालांकि मैं नई नई वाली संसद में मैं अभी तक नहीं गया हूं, इसलिए अंदर से अंदाजा नहीं है कि क्या कुछ बदला है।
नहीं तो उसका अलग मतलब आ जाएगा ना।
लेकिन जब ये बनी थी तो सिर्फ इसलिए इसको दुनिया भर के जितने डिमीन करने वाले मीम्स होते हैं, जितने चित्र होते हैं, उन्होंने बताया समीर जी ने कि ताबूत बना दिया, किसी नेता ने कुछ और बना दिया, किसी ने कहा बहुत खराब है। लेकिन अब जब हम ध्यान से अपनी संसद को देख रहे हैं, जो हमारी बनाई हुई, हमारे राज्य में बनी हुई, हमारी कंपनियों द्वारा बनाई हुई, हमारे संसाधन से बनाई हुई और जिसमें हमारे जनप्रतिनिधि बनेंगे, जब हम उसको देख रहे हैं तो सचमुच दुनिया के जो श्रेष्ठ ऐसे उदाहरण होंगे, ऐसी संसद दिख रही है। और मैं कई बार मुझे लगता है ना कि इस देश में शायद ये भी राजनीति हो गई है कि दूसरा वाला करेगा तो उसको हम खराब ही कहेंगे, उसको हम पहले कहेंगे कि ना ना ये तो बड़ा खराब हो गया, इससे बुरा तो हो नहीं सकता है।
देखिए
तो ये भी बहुत अच्छी बात नहीं।
नहीं देखिए, चाहे सेंगोल हो चाहे चाहे नई संसद हो, विपक्ष का मुझे अब मुझे नहीं पता कि वो ये केवल बहाना है कि उसमें इसमें कमी ढूंढने का, लेकिन वो ये कहना चाहते हैं शायद उस वक्त जो बयान आ रहे थे कि भाई हमको भी साथ में ले लेते, हमारी भी राय ले लेते, हमसे भी पूछ लेते तो अच्छा होता।
आपने कहा सेंगोल हटा दिया जाए,
आपने सब संसद का डिजाइन किया तो हमारी भी उसमें इनपुट्स आ जाते, हमको भी दिखाते बताते।
नहीं सेंग ये सेंगोल तक सीमित है नहीं, सेंगोल तो ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं हुई तो वहीं रहने दीजिए ना, नहीं हुई ट्रांसफर ऑफ पावर वहीं रहने दीजिए।
ऐसे ही सेंगोल पे
जब ट्रांसफर ऑफ पावर होगी तो हटा लीजिएगा, जैसे कि आपने मायावती के सारे पार्क हटा लिए थे, ये कहकर के हम इसे तोड़ देंगे जब सत्ता में आए थे, तोड़ दिए क्या? तो अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी क्या कहती है और क्या करती है उसका बहुत फर्क।
नहीं, और ये इनके सांसद का ही बयान है सर, पिछले बार जब सांसद यहाँ गए थे, जब उद्घाटन हुआ था, तो समाजवादी के एक सांसद कहते हैं कि सीट कंफर्टेबल नहीं है, आगे पीछे नहीं होती है सीट, <clears throat> जैसे कार में पीछे होती है वैसे टिकने के लिए होना चाहिए।
नहीं, वैसे भी सेंगोल
अगर हम तीन घंटे बैठे तो हमारी पीठ को आराम मिले, ये सीटिंग अरेंजमेंट नहीं
तो पहले भी कहाँ,
पहले वाली संसद में होती थी
है।
पहले भी कहाँ आगे पीछे जाते थे, उसमें तो
अगर तो वही उनका वही
और
और जो
उनका
पहले तो और
है।
वही कहना था, वही
कंजेस्टेड था।
तो बैठने की जगह नहीं थी।
उनका ही कहना था, उनका यही कहना था कि जब पहले थी वैसी रखिए, आपने कंफर्टेबल सीट नहीं बनाई, हमें आराम नहीं मिल रहा।
एक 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 इंटरेस्टिंग खबर और है, क्योंकि हम पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं तो।
लेकिन लेकिन अगर उसको कुछ भी न कहें तो वो सेंगोल जो ट्रांसफर ऑफ पावर कह लीजिए, न्याय दंड कह लीजिए, राजदंड कह लीजिए, जो इलाहाबाद के म्यूजियम में जाकर देखना पड़ता था, आज आपके सामने संसद है, हर कार्रवाई के समय वो दिखेगी।
हम्म।
इसमें बुराई क्या है मेरी समझ नहीं आ रहा, इतना भी विरोध ठीक नहीं होता।
प्र, अच्छा, प्रधानमंत्री ने टीडीपी के प्रधानमंत्री ने टीडीपी के सांसदों से मुलाकात की, इसकी तस्वीरें उन्होंने शेयर की।
देखिए इसमें तो वास्तुशास्त्र का भी ध्यान रखा गया है भाई।
अब उसके बाद कांग्रेस पार्टी मजे ले रही है, कांग्रेस पार्टी तो खैर कांग्रेस ने कहा, अच्छा हाँ, उसके बाद हुआ यह कि आ, स्पीकर के चुनाव पर जब वोटिंग की नौबत आने वाली थी, वोटिंग हुई नहीं, तो वाईएसआर कांग्रेस ने ऐलान कर दिया था कि हमारे सांसद जो हैं वो बीजेपी का साथ देंगे, एनडीए का साथ देंगे। तो कांग्रेस ने कहा मोदी जी टीडीपी वालों को इसलिए मना रहे हैं ये, वरना वो कहेंगे ये देखो वाईएसआर वाईएसआर वाले भी पीछे लगे हैं एनडीए के, और वाईएसआर और टीडीपी मतलब छत्तीस का आंकड़ा। तो वो एक मतलब अब इस वक्त विपक्ष ये कह रहा है कि भाई वाईएसआर भी साथ और टीडीपी भी साथ, ये कैसे हो सकता है?
हाँ, तो ये कैसे है कि कांग्रेस में लेफ्ट भी साथ और डीएम वो टीडी वो क्या है तृणमूल भी साथ,
तो हम अपनी क्यों बताएंगे, उन्हीं की गिनाएंगे,
आम आदमी पार्टी भी साथ, आम आदमी पार्टी भी साथ,
आम आदमी पार्टी भी साथ, ये कैसे मतलब?
अपनी क्यों बताएंगे हम?
नहीं नहीं तो बात होगी ना, जब आप दूसरे की बताएंगे तो आपकी भी बात होगी कि जब आप ये कर रहे हो तो आपने लेफ्ट पार्टीज को एक साइड रखा हुआ अपने साथ, उधर आप
हम्म
एक जगह लड़ते हैं, एक
तृणमूल को भी खींचते रहते हैं,
देखिए वाईएसआर की तो मजबूरी है
जगह करते हैं।
आपको भी खींचते रहते हैं, तो क्या है?
सर, वाईएसआर को भारतीय जनता पार्टी कितना भी धक्का मारे वो चिपक के इन्हीं से रहने वाला है। उसको पता है कि प्रदेश में अब आंध्र चंद्रबाबू नायडू बन गए हैं, तो मुझे अगर कोई चंद्रबाबू नायडू से बचा सकता है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बचा सकते हैं, क्योंकि पहले भी वो जेल में रह के आ चुके हैं वाईएसआर के नेता जगन मोहन रेड्डी, तो उन्हें फिर इसमें जेल जेल में जाने से बचना होगा तो प्रधानमंत्री मोदी, कोई ऑप्शन नहीं है उनके पास, वहीं रहने वाले हैं।
कहीं नहीं जाएगा। जी। जगन मोहन रेड्डी के पास कोई ऑप्शन नहीं है इसके अलावा। ऑलराइट, अब ब्रेक लेना पड़ेगा व्यूअर्स, Kahani Kursi Ki में। ब्रेक के बाद हम उत्तर प्रदेश की बात करेंगे। उत्तर प्रदेश में मुस्लिम नेता क्यों योगी आदित्यनाथ की तारीफ कर रहे हैं, विपक्ष के मुस्लिम नेता, और जो तबादले अभी हुए हैं ब्यूरोक्रेसी में, एक दर्जन डीएम, छह पांच छह आईपीएस अफसरों के तबादले, ये क्या बता रहे हैं, क्या इसका इन चुनाव के नतीजों से कोई लेना देना है, इस पर करेंगे बात एक छोटे से ब्रेक के बाद।